हम बड़ी दूर चले आए।
हसरतें हैं बहुत मगर दिल पागल दीवाना है ये प्यार।
ढीला पैजामा रेशम का कमर बंद,
जिसे दिल का दुश्मन समझते रहे हैं।
दोस्तों ये हमारा bollywood unreleased songs का एपिसोड 4 है, जहां पर भी हम बॉलीवुड के ऐसे बहुत सारे गानों के बारे में बात करेंगे जिन गानों को उस टाइम पर किसी फिल्म के लिए रिकॉर्ड तो किया गया, इनको ऑडियो कैसेट में भी लाया गया, लेकिन बाद में इन्हें फिल्म से हटा दिया गया। लेकिन उस टाइम पर फिल्मों से डिलीट किए गए ये रेयर गाने सुनने में आज भी बहुत ही अच्छे लगते हैं। तो चलिए एक एक करके इन गानों के बारे में बात करते हैं। हालांकि इसके पहले भी मैंने इस सीरीज के 3 एपिसोड और बताए हुए हैं, जहां पर भी हमने ऐसे बहुत सारे गानों को देखा था। अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे ये वीडियोज नहीं देखे हैं तो हमारे चैनल में जाकर आप इनको देख सकते हैं, या इसकी लिंक मैं यहाँ पर नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, तो वहाँ पर जाकर आप ऐसे ही और भी बहुत सारे रेयर गानों को एक बार जरूर सुनिए, आपको बहुत अच्छा लगेगा। नंबर 1, साल 1999 फिल्म संघर्ष। सन 1999 में आई फिल्म संघर्ष एक बेहतरीन psychological action thriller horror film थी। अक्षय कुमार, प्रीति जिंटा और आशुतोष राणा की ये बेहतरीन फिल्म आपको शायद बहुत अच्छे से याद होगी, जिस फिल्म में उस टाइम पर आशुतोष राणा की बेहतरीन परफॉर्मेंस देखने के बाद बहुत सारे बच्चे डरने लगे थे। और आज भी फिल्म में दिखाया गया आशुतोष राणा का इतना डरावना लुक लोगों के दिलो दिमाग में कहीं ना कहीं बैठा हुआ होगा। फिल्म संघर्ष का म्यूजिक एल्बम भी बहुत अच्छा था, जिसको जतिन ललित ने कंपोज किया था और लिरिक्स लिखे थे समीर ने। और जिस टाइम पर फिल्म संघर्ष की ऑडियो कैसेट रिलीज की गई थी उस टाइम पर गानों के सारे वर्जन्स को मिलाकर इसमें टोटल 8 गाने रखे गए थे। फिल्म संघर्ष का म्यूजिक एल्बम सुपरहिट था। फिल्म के सारे ही गाने मेलोडियस और दिल को सुकून पहुंचाने वाले थे। लेकिन इन गानों के अलावा भी फिल्म का एक और बेहतरीन गाना था जो कि इसकी ऑडियो कैसेट में तो रखा गया था, लेकिन फाइनल फिल्म से इसको हटा दिया गया था। आवाज़ें थीं श्रद्धा पंडित और sonu निगम की, और ये गाना था हम बड़ी दूर चले आए हैं चलते चलते।
हम बड़ी दूर चले आए हैं।
ये बहुत ही मेलोडियस गाना था, लेकिन अफसोस कि ये गाना फाइनल फिल्म में नहीं रखा गया था। और आप में से भी शायद कुछ ही लोगों ने उस टाइम पर इस बेहतरीन गाने को सुना होगा। एक्चुअली फिल्म संघर्ष में पहले से ही काफ़ी सारे स्लो और मेलोडियस गाने रखे हुए थे, इस वजह से फिल्म की डायरेक्टर तनुजा चंद्रा ने इस गाने को फिल्म में इंक्लूड नहीं किया था। उनका कहना था कि ये गाना फिल्म के सीन के हिसाब से मैच नहीं हो रहा है। हालांकि ये गाना आज भी यूट्यूब पर ऑडियो फॉर्मेट में अवेलेबल है, आप चाहें तो इसको सुन सकते हैं। इसकी लिंक मैं यहाँ पर नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। नंबर 2, साल 1994 फिल्म मैं खिलाड़ी तू अनाड़ी। साल 1994 में आई फिल्म मैं खिलाड़ी तू अनाड़ी एक बहुत ही अच्छी एक्शन कॉमेडी फिल्म थी, जिसमें हमें अक्षय कुमार, सैफ अली खान, शिल्पा शेट्टी और रागेश्वरी नजर आई थीं। अक्षय कुमार और सैफ अली खान की इस बेहतरीन फिल्म का म्यूजिक एल्बम भी लोगों के बीच में बहुत ज़्यादा पॉपुलर हुआ था, जिसके म्यूजिक एल्बम की उस टाइम पर लगभग 35 लाख से भी ज़्यादा ऑडियो कैसेट से सेल की गई थीं। म्यूजिक एल्बम को कंपोज किया था अनु मलिक ने, जहां पर हमें चुरा के दिल मेरा गोरिया चली और पास वो आने लगे जरा जरा जैसे बेहतरीन गाने सुनने के लिए मिले। लेकिन जिस टाइम पर फिल्म मैं खिलाड़ी तू अनाड़ी की ऑडियो कैसेट रिलीज की गई उस टाइम पर इसमें टोटल 8 गाने रखे गए थे।
लेकिन फाइनली जब ये फिल्म सिनेमा घरों में रिलीज हुई तो इनमें से केवल 5 गाने ही हमें फिल्म में देखने के लिए मिल पाए और फिल्म की ऑडियो कैसेट में सुनने के लिए मिले 3 बेहतरीन गानों को फाइनल फिल्म से हटा दिया गया। हालांकि इन तीनों ही गानों में से एक गाना तो ऐसा था जिसको अक्षय कुमार और शिल्पा शेट्टी के ऊपर फिल्माया भी गया था। ये गाना था जुबां खामोश होती है, इसको कुमार सानू और alka Yagnik ने गाया था।
खामोश होती,
इस गाने के लिरिक्स लिखे थे रानी मलिक ने और इसको अक्षय कुमार और शिल्पा शेट्टी के ऊपर पूरा फिल्माया भी गया था। लेकिन उस टाइम पर इस वीडियो को फिल्म की लंबाई देखते हुए फिल्म में इंक्लूड नहीं किया गया था, क्योंकि फिल्म में खिलाड़ी तू अनाड़ी की लंबाई ऑलरेडी लगभग 3 घंटे 4 मिनट की हो चुकी थी और अगर इस गाने को भी फिल्म में रखते तो ये फिल्म और भी लंबी हो जाती। इसके अलावा फिल्म के और भी 2 गाने थे जिनको केवल ऑडियो फॉर्मेट में बस रखा गया था, इनके लिए कोई भी वीडियो शूट नहीं किया गया था। ये गाने थे लाखों हसीन, जिसको आशा भोसले और कुमार सानू ने गाया था, और दूसरा गाना था होंठों पे तेरा नाम, जो कि पंकज उधास की आवाज़ में एक सोलो गाना ही रिकॉर्ड किया गया था। अगर आप फिल्म मैं खिलाड़ी तू अनाड़ी के ये deleted songs सुनना चाहते हैं तो मैं इन गानों की लिंक यहाँ पर नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, तो वहाँ पर जाकर आप इन गानों को सुन सकते हैं।
लाखों हसीन मेरी आँखों में प्यार है,
नंबर 3, साल 2002, फिल्म ये दिल आशिकाना। वैसे तो सन 2002 में आई इस रोमांटिक एक्शन फिल्म ये दिल आशिकाना में हमें न्यू कमर्स करण नाथ और जीविता शर्मा ही नजर आए थे, लेकिन ये फिल्म अपनी स्टोरी लाइन की वजह से, अपने म्यूजिक की वजह से सन 2002 में लोगों को बहुत ज़्यादा पसंद आई और आज फिल्म को रिलीज हुए इतने साल हो जाने के बावजूद भी ये फिल्म लोगों को बखूबी याद होगी। फिल्म का सबसे बड़ा प्लस पॉइंट था नदीम श्रवण के द्वारा कंपोज किए गए फिल्म के मेलोडियस गाने। उस टाइम पर फिल्म ये दिल आशिकाना के म्यूजिक एल्बम की तो रिकॉर्ड तोड़ सेलिंग की गई। उस टाइम पर फिल्म की लगभग 1 करोड़ 60 लाख से ज़्यादा ऑडियो कैसेट से सेल की गई। एक्चुअली इस फिल्म की पूरी थीम और सारे के सारे गाने एकदम यूथ ओरिएंटेड रखे गए थे। इस वजह से फिल्म ये दिल आशिकाना के म्यूजिक एल्बम को लेकर यूथ के बीच में बहुत ज़्यादा क्रेज था, जहां पर आप लोगों ने ए मेरी नटखटी कॉलेज की लड़कियों, उठा ले जाऊंगा तुझे मैं डोली में, अल्लाह अल्लाह और फिल्म का टाइटल सॉन्ग ये दिल आशिकाना जैसे बेहतरीन गाने सुने होंगे। लेकिन उस टाइम पर फिल्म ये दिल आशिकाना का एक और बेहतरीन गाना था जिसको कुमार सानू और Anuradha Paudwal ने गाया था। ये गाना था धिक दाना। इस गाने को आप एक बार जरूर सुनिए। इस गाने की लिंक मैं यहाँ पर नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा।
जिसे दिल का दुश्मन समझते रहे हैं।
ये गाना भी काफ़ी अच्छा गाना था, लेकिन फिल्म की सिचुएशन के हिसाब से मैच नहीं हो रहा था, इस वजह से इस गाने को फाइनल फिल्म में नहीं रखा गया था। इसके अलावा आपने फिल्म में कुमार सानू की आवाज़ में एक और गाना सुना होगा, जब से मैं तुमसे मिला। एक्चुअली उस टाइम पर इसी गाने का एक और फीमेल वर्जन सारिका कपूर की आवाज़ में रिकॉर्ड किया गया था, लेकिन इसको फिल्म में रखा नहीं गया था। इस गाने की लिंक भी मैं यहाँ पर नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, तो वहाँ पर जाकर आप इसको भी सुन सकते हैं। नंबर 4, साल 1994 और उस साल की एक बेहतरीन crime action drama film Aatish feel the fire, जिसमें बाबा और नवाब यानी संजय दत्त और आदित्य पांचोली की जोड़ी हमें देखने के लिए मिली थी।
सन 1994 में आई फिल्म आतिश लोगों को इतनी ज़्यादा पसंद आई कि इस फिल्म के बाद संजय दत्त और आदित्य पांचोली को ही लोग बाबा और नवाब के नाम से ही जानने लगे थे। फिल्म आतिश के लिए नदीम श्रवण के द्वारा कंपोज किया गया म्यूजिक भी लोगों के बीच में काफ़ी पॉपुलर हुआ था। और जिस टाइम पर फिल्म आतिश की ऑडियो कैसेट रिलीज की गई उस टाइम पर इसमें टोटल 8 गाने रखे गए थे। एक्चुअली उस टाइम पर ऐसा होता था कि फिल्म के बहुत सारे गाने केवल और केवल ऑडियो कैसेट के लिए ही रिकॉर्ड किए जाते थे, क्योंकि उस टाइम पर लोग फिल्म रिलीज होने के पहले इसकी ऑडियो कैसेट खरीदते थे और फिल्म के गाने सुनते थे। और उस टाइम पर अगर ज़्यादातर लोगों को ऑडियो कैसेट के ये गाने पसंद आते थे तभी लोग ये फिल्म थिएटर में जाने के बारे में सोचते थे। इस वजह से उस टाइम पर ऑडियो कैसेट में रखे गए बहुत सारे गाने फिल्म के प्रमोशन में बहुत ज़्यादा मदद करते थे। इसलिए उस टाइम पर ज़्यादातर ऑडियो कैसेट्स में एक या दो एक्स्ट्रा गाने रखे ही जाते थे। हालांकि ऑडियो कैसेट में रखे गए ये एक्स्ट्रा गाने सुनने में इतने ज़्यादा अच्छे लगते थे कि हमें बाद में लगता था कि ये गाने काश फिल्म में रखे जाते, लेकिन ऐसा नहीं हो पाता था क्योंकि फिल्म की लंबाई को भी ध्यान में रखना होता था और गानों की सिचुएशन को भी ध्यान में रखना होता था। कुछ ऐसा ही सन 1994 में आई फिल्म आतिश की म्यूजिक एल्बम में भी हमें देखने के लिए मिला। उस टाइम पर फिल्म आतिश के लिए नदीम श्रवण के द्वारा कंपोज किए गए कई गाने बहुत अच्छे थे, लेकिन इन्हें फिल्म में रखा ही नहीं गया था। और अगर आपने अभी तक फिल्म आतिश के ये deleted songs नहीं सुने हैं तो मैं आपको एक बार ज़रूर रिकमेंड करता हूं कि इन गानों को आप एक बार ज़रूर सुनिए, जिनमें से फिल्म आतिश के म्यूजिक एल्बम में मेरा खुद एक पर्सनल फेवरेट गाना था कुमार सानू और साधना सरगम की आवाज़ में हसरतें हैं बहुत मगर। अगर आपको कुमार सानू की आवाज़ बहुत ज़्यादा पसंद है तो इस गाने को आप एक बार ज़रूर सुनिए।
हसरतें हैं बहुत मगर।
फिल्म आतिश के लिए कुमार सानू की आवाज़ में गाया गया ये एक बहुत ही मेलोडियस गाना था। इसके अलावा दूसरा गाना था बारिश ने आग लगाई। इस गाने को udit Narayan और alka Yagnik ने गाया था।
बारिश ने आग लगाई,
एक्चुअली इस गाने को तो पहले संजय दत्त और रवीना टंडन के ऊपर फिल्माया जाना था, लेकिन बाद में किसी कारण से इसको फिल्माया नहीं गया। इस वजह से आज ये गाना केवल और केवल ऑडियो कैसेट में बस अवेलेबल है। इसके अलावा फिल्म के दो और गाने थे, जिनमें से एक गाना था केवल और केवल कुमार सानू की आवाज़ में काश तुम मुझसे एक बार कहो।
काश तुम मुझसे एक बार।
इसके अलावा एक थोड़ी फोक टाइप का गाना था जिसको कुमार सानू और alka Yagnik ने गाया था। ये गाना भी वाकई में एक बहुत अच्छा गाना था, लेकिन इसको भी फिल्म में इंक्लूड नहीं किया गया था।
ढीला पैजामा रेशम का कमर बंद बोलो।
हालांकि फिल्म आतिश के ये deleted songs आज भी यूट्यूब पर ऑडियो फॉर्मेट में अवेलेबल हैं। इन गानों की लिंक मैं यहाँ पर नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, तो वहाँ पर जाकर आप एक बार इन गानों को जरूर सुनिए। नंबर 5, साल 1995 बॉबी देओल और ट्विंकल खन्ना की most awaited debut film Barsaat. 1995 में आई फिल्म बरसात से धर्मेंद्र के बेटे बॉबी देओल और राजेश खन्ना की बेटी ट्विंकल खन्ना ने अपना डेब्यू किया था। इस वजह से उस टाइम पर आने वाली फिल्म बरसात एक मोस्ट अवेटेड फिल्म थी और ये फिल्म तो अच्छी थी ही, साथ ही साथ इसका म्यूजिक भी बहुत अच्छा था जिसको नदीम और श्रवण की जोड़ी ने कंपोज किया था।
जिसके म्यूजिक एल्बम में उस टाइम पर हमें लब तुझे लब मैं करता हूँ और हमको सिर्फ तुमसे प्यार है जैसे बेहतरीन गाने सुनने के लिए मिले। फिल्म की ऑडियो कैसेट को टिप्स म्यूजिक के बैनर तले रिलीज किया गया था, लेकिन उस टाइम पर जितने गाने इसकी ऑडियो कैसेट में रखे गए थे उतने गाने हमें फिल्म में देखने के लिए नहीं मिल पाए, जिनमें से इसके म्यूजिक एल्बम का एक बेहतरीन गाना कुमार सानू की आवाज़ में था, दिल पागल दीवाना है ये प्यार करेगा।
दिल पागल दीवाना है ये प्यार करे।
इस बेहतरीन गाने को फाइनल फिल्म की लंबाई देखते हुए उसमें रखा नहीं गया था, लेकिन ये एक बहुत अच्छा गाना था जिसको उस टाइम पर लोगों ने ऑडियो कैसेट में भी बहुत ज़्यादा पसंद किया था। इसके अलावा कुमार सानू की आवाज़ में एक और गाना था, हमको पढ़ाई से क्या लेना। हालांकि ये गाना कोई खास गाना नहीं था और इसको भी फाइनल फिल्म से हटाया गया था। फिल्म बरसात के इन दोनों ही डिलीटेड गानों की लिंक मैं यहाँ पर नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, तो वहाँ पर जाकर आप इन दोनों ही गानों को सुन सकते हैं। तो बॉलीवुड अनरिलीज्ड गानों के इस एपिसोड में इतना ही। बहुत ही जल्दी हम मिलते हैं इसके एपिसोड 5 में, जहां पर भी हम बॉलीवुड के ऐसे ही बहुत सारे रेयर गानों के बारे में बात करेंगे। इन गानों में से आपने कौन से गाने पहले सुने हुए थे और कौन सा गाना आपको सबसे ज़्यादा पसंद आया, हमें कमेंट में ज़रूर बताइए। और अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो, मेरी मेहनत आपको पसंद आई हो, तो इसको प्लीज़ लाइक करके मुझे इस बात का जवाब ज़रूर दीजिए। तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बहुत ही जल्दी हम मिलते हैं इसके एपिसोड 5 में।